दोस्तों, आप सभी ने कभी ना कभी इंटरनेट या सोशल मीडिया पर Mobile phone explosion के इंसिडेंट सुना होगा। आज हम हर वक्त मोबाइल से जुड़े रहते हैं और अगर ये हमारे आसपास कहीं फट गया तो हमारा जान तक जा सकती है। तो आखिर ये होता क्यों है और हम इसके लिए आखिर क्या कर सकते हैं, चलिए जानते हैं। इससे पहले आप video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखो, मोबाइल फटने के चांस लगभग ना के बराबर होता है, पर हम इसे जितना कम कर सकते हैं हमारे लिए उतना ही अच्छा। मोबाइल फटने के दो मेन कॉज होता है। एक होता है मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट, इसे कम करने के लिए कंपनीज पूरी कोशिश करते हैं, और दूसरा होता है लापरवाही। चलिए जानते हैं उन सारे कारणों को जिसके वजह से मोबाइल फट सकता है। सारे लोग अपनी चार्जर खराब हो जाने पर मार्केट से सस्ती सी नॉन ब्रांडेड चार्जर ले आते हैं। इसमें कई सारे सेफ्टी फीचर्स नहीं होते हैं, इसीलिए आप जब भी चार्जर खरीदने जाए तो कंपनी के चार्जर ही खरीदे। दूसरा होता है charging while playing video game. आपका भी video गेम खेलते खेलते मोबाइल को चार्जिंग में लगाने की आदत है। ये छोटी सी आदत आपका भारी नुकसान कर सकती है। आप video गेम खेलना है खेलिए, मूवी देखना है देखिए, पर चार्जिंग को ऑफ करके। अरे भाई, क्यों रिस्क लेना है। और कुछ लोग फ़ोन को चार्जिंग में रख के घंटों तक बातें करते रहते हैं। मतलब हाँ, दो चार मिनट के लिए आप कर सकते हैं, पर अगर आपको ज़्यादा देर तक बातें करनी है तो आपके मोबाइल को चार्जिंग से हटा लेना चाहिए। आज ओवरनाइट चार्जिंग तो एक कॉमन चीज़ है, हम में से हर कोई फ़ोन को चार्जिंग में रख के सो जाता है, पर क्या आपको पता है कि ये आपके फ़ोन के बैटरी को नुकसान पहुंचा सकता है? अगर आप भी ये करते हो तो सतर्क हो जाओ। कुछ लोग होते हैं जो गुस्से में आकर कभी-कभी अपने फ़ोन को ही फेंक देते हैं। ये आदत आपके फ़ोन के बैटरी को डैमेज कर सकता है और जितना ख़राब बैटरी उतना ही उसका फटने का चांस होता है। इसीलिए अपने गुस्से को कंट्रोल कर लो और ये video अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लो। Thanks for watching, see you soon in the next video.